मुकेश चन्द माथुर यानि गायक मुकेश हिंदी संगीत के स्वर्णिम दोर के मुहम्मद रफी, मन्ना डे और किशोर कुमार जैसे गायकों के साथ मुकेश जी का नाम आता था जिनके गीतों को हम जब आज भी सुनते हैं तो कई पुरानी यादें और एहसास उभराते हैं मुकेश जी किसी भी गीत में जान डाल सकते थे आज हम आपको एक ऐसे गीत के बारे में बता रहें जिसे लिखा तो किशोर कुमार जी के लिए गया था लेकिन मजबूरी में मुकेश जी से गवाया गया आखिर क्या थी वो मजबूरी और किस तरह मुकेश जी ने इस ठुकराय गए गीत को बिछुडने के दर्द से सराबोर कर दिया यही बताएंगे हम आपको इस खास पेशकश में तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफर हिंदी फिल्मों में बेटी की बिदाई से जुड़े कुछ हैसे गाने हैं जिन्हें सुनकर हर माता-पिता की आँखे जरूर भी कियोंगी इनहें सुनकर आज भी सबकी आँखे डब डबा जाती है इन गीतों में रफी साहब का ये गीत सबसे उपर है लेकिन आज हम बात करेंगे मुकेश जी के इस गीत की जिसे बॉलिवुड का सबसे लोक्प्रिय विदाई गीत माना जाता है ये गाना देवानन सुचित्रा सेन की फिल्म बंबई का बाबू फिल्म का है जो 1960 में रिलीज हुई थी हाला कि इसके पहले पचास के दशक में फिल्म बाबूल में शम्शाद बेगम का 1954 में फिल्म सुभै का तारा में लता जी का और 1957 में मदर इंडिया में शम्शाद बेगम के गाने को भी दर्शकों ने पसंद किया लेकिन मुकेश जी के इस गीत का भावनात मकसर जादा घहरवाना जाता है इस गीत में कुछ ऐसी बात थी कि ये सीधे लोगों के दिल को छुगया बेहत भाव कर देने वाले इस गीत को लिखा था मजरूह सुल्तान पुरी ने इसके संगीत कार थे S.D. बर्मन इसे मशूर निर्देशक राज खोसला ने डारेक्ट किया था और इसकी कहानी राजेइन सिंग बेदी ने लिखी थी फिल्म की कहानी उस जमाने के हिसाप से बहुत बोल्ड थी राजेंदर बेदी और एमार कामत ने ओ हैंरी की कहानी ए डबल डायट डिसीवर से प्रेड़ना लेकर ये कहानी लिखी थी जिसमें एक ठत के रूप में देवानन सुचित्रा सेन के घर पर उनका बेचड़ा हुआ भाई बन कराते हैं वो इस घर के मालिक की तिजोरी उड़ाने की साजिश करते हैं फिल्म की कहानी ऐसे घूमती है कि सुचित्रा सेन देवानन को अपना भाई समझती है और देवानन उसमें अपनी प्रेमिका ढूनने लगते हैं दोनों कलाकारों ने इन किर्दारों के मन में चल रही कश्मकश को राजखोसλα के निर्देशन में बहुत खोपसूर्ती से उजागर किया है इस घीट से पहले सुचित्रा देवानन की असलियत समझ जाती है लेकिन तब तक देवानन का रदय परिवर्तन हो चुका होता है और वो इस घरवाले को लूटने के बजाए हकीकत में घर का बेटा बन कर दिखाता है इतने बोल्ड सब्जिक्ट पर आम तोर पर मुख्यधारा के फिल्मकार और कलाकार नजर अंदाज कर देते हैं लेकिन इन लोगों का ये प्रयोग बहुत हिट रहा सुचित्रा सेन ऑक्सफोर्ट से पढ़कर आई थी उन्हें दर्शकों ने दिलीप कुमार की देवदास में पारों के रूप में जरूर देखा होगा वो अपने काम को लेकर इतनी सिलेक्टिव थी कि उन्होंने 25 फिल्मों में ही काम किया उन्हें आखरी बार सन 1978 में संजीव कुमार के साथ फिल्म आंधी में देखा गया था बंबाई का बाबु फिल्म में सचिन देव बर्मन ने बहुत लोग प्रिसंगीत दिया था उन्होंने इसके सभी गीतों में देवानन के लिए मुहम्मद रफी साहब की आवाज का इस्तवाल किया था लेकिन वो ये गाना किशोरदा से रिकॉर्ड कराना चाहते थे फिर घटना करम कुछ इस तरह से चला कि ये गाना मुकेश जी से गवाना पड़ा दरसर इस गीत की धुनों को एस दी बर्मन ने किशोर कुमार की आवाज के लिए तियार किया था उन्होंने किशोर कुमार से बात भी कर ली थी लेकिन किशोर जी उन्हें समय नहीं दे रहे थे वेसे वो सचिन्दा का बहुत सम्मान करते थे और सचिन्दा भी उन्हें बेटे की तरह चाहते थे लेकिन किशोर कुमार मनमोजी इंसान थे उनका मन इस गीत को गाने का नहीं था इसलिए जब भी सचिन्दा उनसे रिकॉर्डिंग करने के लिए वक्त मांगते तो वो कोई ना कोई बहाना कर देते थे जब कई बार ऐसा हुआ तो सचिन्दा का धीरच जवाब देने लगा किसी ने उनको सला दी कि आप किशोर कुमार जी के चक्कर में ना पड़ें वो ये गाना नहीं गाएंगे इसलिए बहतर है कि आप इसे किसी और गायक से गबा लें इस तरह एक नए गायक की खोश शुरू ही और ये खोश खतम हुई मुकेज जी पर हिंदी संगीत के स्वन्डेम दोर में मुहम्मध रफी किशोर कुमार और मनना डे जिसे पुरुष गाைकों में मुकेज जी का नाम भी शामिल था उन्होंने हरमूर्ट और Emotions के गाने-गाये उन्हें आम तोलए पर राज कपुर की आवाज माना जाता था लेकिन उन्होंने बाकी गायकों के लिए भी खूब गीत गाय थे फिल्म की कहानी में ये गीत बहुत खास जगा रखता है जब सुचित्रा से इनकी शादी के बाद बिदाई होती है तब ये गीत बचता है इस गीत में बर्मनदा ने कोरस का इतना बहतरीन इस्तमाल किया है कि इंटरल्यूट म्यूजिक केवल शेहनाई और कौरल सिंगिंग से ही आगे बढ़ता है इस गाने के आखिर में करीब डेड़ मिनिट का संगीत है जो इसी तरह के शेहनाई और कौरस सिंगिंग से बना है भी एक इत बहुत लोग प्री है तो दोस्तों इस पेशकश में इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए धन्यवाद कोई नहीं अपना कैसी घड़ी है